मैं पूर्बा आप लोगों का स्वागत करती हूं MP सक्सेसर्च में आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूं कम्प्यूटर की लिस्ट ऑफ एब्रिवेशन जिसमें आपको एटू जड़ तक सारे जो आपके एब्रिवेशन फॉर्म हैं मैं सब बताने वाली हूं तो आपको जिते भी एक्जाम पेपर में आते हैं उनसे आपका यह एक भी नहीं शूटेगा एटू जड़ तक मैं पूरी सिक्वेंस से आपको बता हूंगी तो सिक्वेंस से याद रखेंगे तो आपको इसली याद हो जाएगा यह जो सिक्वेंस है यह बहुत इंपरंटन चरुप एंप्स तार्म और जो भी आज तक इसी थी मैं वह residential course oui इंसानाजिक कि आम से हो ल台 हूंब की स्व bonis उनाजिवाली सब.* MPPSC और MP में जो Group 3 सब इंजीनियर और जो भी आपके एक्जाम होते हैं CPCT एक्जाम इन सब में जिसमें भी आपका Computer सब्जेक्ट से MCQ अगरा आते हूं उसमें एक ना एक आपसे abbreviation पूछी लेता है किसी में आपसे अगर full form पूछ लेता है पूछ लेता है चार ओक्षन देते हैं उनमें से आपको चूज करना होता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक से सीरीज से पूरा और आप एंड तक जोड़े रही है इस वीडियो से तो इस टाइप से आपको पूरे question यहां से solve करने के लिए मिल जाएंगे सबसे पहले जैसे यहां से आपका artificial intelligent यह एक important अर्म है आपके पूछ लेता है और आपका यह है आपका एल्यू तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यह आपका सिंपल वर्ड यह तो पते रहता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट फिर भी इससे भी कभी पूछ लेता है अगर उसे सिंपल कुछन में डाला हूं तो फिर ठीक है एम से अप्लिट्यूड मॉडूलेशन एम डी क्या हो गया आपका एडवांस्ट माइक्रो डेवाइस ए एन एस आइस अमेरिकान नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टिट्यूट और यह आपका आर्पा से रिलेटेड हो गया आपका एडवांस्ट रिसर्च यह प्रोसेस एजैंसी आपका एडवांस्ट रिसर्च प्रोजेक्ट अजनसी नेटवर्क आपका हो गया अर्पानेट से रिलेटेड डीसी टाइप से आपकी पूरे ऐसे पूछे जाती है यह एसी डवाला टर्म है आपका एसी डवाला आई तो इससे भी पूछ लेता है अमेरिकन आपको क्लेक काना है अगर अगर आपको करना होते हैं ठीक है तो यह आपकी पूरे इसमें आपका बी टर्म आता है आपका तो इसमें जो आपके बी से रिलेटेड जित्ते भी आपके MCQ है वह मैं आपको बता देती हूं आपके पूछे जाएंगे इसमें जो एब्रिवेशन रहेंगे जैसे बी टू जू आपका होगया बी डिजने स्ठीनियो इस टू बोड़ीं rep सब्सक्राइब करें तो इसमें लिखा रहता है cc bcc इस टाइप से तो यह हो गया ब्लाइंड कारवन कॉपी फिर bcd का हो गया बाइनरी कोड़ेट डैसीमर और बायोस का आपका क्या हो गया बेसिक इंपोर्ट आउटपोर्ट सिस्टम यह बायोस भी आपका इंपोर्टेंट है bcc इंपोर्टेंट है इस टाइप से आपके पूछ लिए जाते हैं ठीक है तो यह आपके जो है वह बीस रिलेटेड टार्म अभी इसमें चल रहे हैं ठीक है फिर जो आपका बायोस तो मैं बता चुकी हूँ फिर आपको हो गया बारइड रीड इंप हो जाता है बिट मैप और बीपी आई हो जाता है बाइट सथ पार इंच बीप याइस हो जाता है बिट सबैंच अस चैप के फिल्क फॉर्मेस से पूछे जाते आपका हो जाता है कंट्री को टॉप लेवल डॉमेंज सीडी हो जाता है कॉंपक्ट डिस्क सीडेक हो जाता है सेंटर फॉर डैवलपमेंट ऑफ एडवांस कम्प्यूटिंग और आपका यह हो जाता है सीडेक हो जाता है को डिवीजन मल्टिपल एसे और सी डॉट आपका जो लास्ट में एक बचा हुआ है यह आपका सी डॉट यह हो गया सेंटर फॉर डैवलपमेंट ऑफ टैली मैटिक्स ठीक है इस टाइप से आपके जो सी के हैं यह रहेंगे और भी इसमें भी सी से रिलेटे हैं जैसे सी डी आर तो यह भी आपका एक इंपोर्टेंट टार्म है यह भी आपसे पूछा जाता है कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्ड डेवल फिर सी डी रोम तो कॉम्पैक्ट डिस्क री राइटेवल यह आपका हो जाता है फिर सी ए आर एन सार्न आपका हो जाता है यूर कोवल का तो common business oriented language हो जाएगा आपका CMY का हो जाएगा क्यान मजेंटा येलो और कोमल का आपका हो जाएगा common algorithmic language यह भी आपसे पूछ सकते हैं CPI पूछ सकते हैं तो charter per inch CPS तो charter per charters per second इस टाइप से आपके यह हो जाते हैं और इसमें आगे भी आपका CPU पूछ लें तो यह भी आपका सेंपल है यह भी पूछ लेते हैं मुस्ली सेंडर प्रोसेसिंग यूनिट CRT cathode, cathode ray tube, CU control unit यह भी आपसे पूछ लेते हैं तो इस टाइप से आपके computer के यह C वाले आपके C से related जित्ते भी हैं मैंने वह आपको बता दिया आपका D से related आ जाते हैं तो D से जित्ते भी आपके topics हैं D से जित्ते abbreviation रहेंगे वह आपके इस टाइप से रहेंगे इसमें जैसे D slash A हो जाता है Digital to Analog DVMS आपका हो जाता है Database Management System DDS हो जाता है आपका Digital Data Storage DHTML हो जाता है आपका Dynamic Hypertext Markup Language DIMM हो जाता है आपका Dual Inline Memory Module DOS आपका हो जाता है Disk Operating System यह भी आपका इक important है यह पूछ लेता है Disk Operating System और DDS DBMS यह भी पूछ लेता है DNS Domain Name System यह पूछ लेता है DPI DOTS पर इंच यह भी पूछ सकता है DRAM Dynamic RAM यह पूछ लेता है इस टाइप से आपको मतलब important important बहुत सारी है इसमें अगर आप देखे तो इसके बाद जो आपके यह हैं यहां पर जैसे आपका DRAM तो Dynamic RAM DRDO Defense Research and Development Organization DSDDD आपका Double-sided, Double-Density, DSSD, Double-sided High-Density, DTP, Desktop Publishing, DVD, Digital Video Slash, Versatile Disk इसको DVD को आप Digital Video Disk भी बोल सकते हैं या पर Digital Versatile Disk आप Video या वर्सेटाइल एक को यूज कर सकते हैं तो दोनों में से एक कोई आपका पूछा जाएगा तो एक आपको कोई बेसमें से बताना है ठीक है इस टाइप से यह आपके D के हो जाते हैं इसके बाद आपका आता है यह तो आपके आपके अब्रिवेशन रहेंगे वो जैसे यह है इविजनेस, इविजनेस का क्या है आपका इविजनेस का इ immail का हुजाता है e-mails-dp electronic data processing डफली रम का हो cities debating आपको इस टाइप सती आपको करना है allotation जानें ahr net , यह उस्सका क्या हो जाएगा education and research network एक्स एससे आपसे पुछ लेता है तो इसका हो जाता है आपका execution ठीक है है इस ताइप से आपके जो ए के रहेंगे वह इतने words से यह रहेंगे आपके थेक है ना i maximize in terms यह एक इंपोर्टेंट है FDM Frequency Division Multiplexing यह आपका एप से रिलेटेड है इसमें तो यह भी आपका है कि important term है FET आपका file effect transistor यह है FIFO first in first out FILO first in last out FLOP floating point operation यह आपका है जैसे FM है आपका frequency modulation है इस ताइप से यह रहेंगे फिर Fortran का आपका हो गया formula translation for the formula और यह आपका transit translation FS की आपका हो जाता है frequency shift key FTP आपका हो जाता है file transfer protocol इस ताइप से आपके words रहते हैं इसमें फिर इस ताइप से आपका G term का गया G जो आपका alpha beta उससे related जो जिते भी आपके application है वह है जैसे जीवी गिगावाइट से जी आई एफ आपका हो गया graphics interaction format जी आई जी ओ आपका हो गया garbage in garbage outfit जी पी आर एस हो गया general pocket radio services इसका भी पूछ सकते हैं जी पी आर एस का जीवी का भी पूछ सकते हैं आपसे एच का आजाता है तो एच में आपके रहेंगे एच डी टीवी तो हाई डीटीनेशन टेलीविजन एच एलेल हाई लेविल लेंग्वेज ये पूछ सकते हैं आपके लिए तो हाईपर टेक्स मार्कप लेंग्वेज हो जाता है इसका और एस टीटीप का हाईपर टेक्स्ट ट्रांसपर प्रोटोकॉल यह जो आपके इस टीएमल और एस टीटीप हैं यह दोनों ही आपके इंपॉठेंट है यह भी पूछे जाते हैं मुस्तली तो इस टाइप से ही आपके एस तक हो गए बाकी जो आपके रहेंगे वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बना कर आपको अंतलब दे दूंगी तो इस टाइप से आपक अगर आपको एब्डिविशन पूछता है फॉल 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 कम्पूटर के किसी भी आपके अल्फाबेट से तो वह आपके इन इमें से मिल जाएंगे तो आप पूरी वीडियो को ध्यान से दीखे और मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लें अग थैंक कीई मैं लॉल फॉल फॉल! झाल छेम कीई!